नमस्कार प्यारे बच्चों आप सभी कैसे हैं उमीद करती हों आप सभी अच्छे होंगे आज हम हिंदी के एक नए टॉपिक को लेकर के उपस्थित हैं इस टॉपिक में हम आज आपठित काफ्यांट्स के बारे में जानेंगे जो मुख्यता आपके हर परिक्षा में आता ही है आपठित काफ्यांट्स के उपर मैंने पहले ही एक वीडियो बना दिया है बच्चों अगर आपने नहीं देखा है तो आप जरूर उसे देख ले आज हम आपठित काफ्यांट्स के बारे में भी जान लेंगे कि इसे करते वक्त हमें किन भातों को ध्यान में रखना चाहिए क्यूंकि वच्चों अपठित काफ्यांट्स हर एक परिक्षा में आपसे पूछा जाता है और इसमें बहुत सरलता से आप नंबर पा सकते हैं अगर आप कुछ बातों को ध्यान में रखते हैं चलिए, अब हम जान लेते हैं सबसे पहले अपठित काव्यांच का अर्थ क्या होता है आपठित काव्यांच किसी कविता का वह आंच होता है जो पाठे करम में शामिल पुस्तकों में से नहीं लिया जाता है इस आंच को छात्रों के द्वारा पहले पढ़ा नहीं गया होता है मतलब बच्चों आपको कविता का कुछ ऐसा लाइंच दिया हुआ रहेगा जो आपने पहले नहीं पढ़ा है उन कविता के लाइंच को आपको पढ़ के समझना है उसके अर्थ को ग्रहन करना है उसके बाद आप दिये गए प्रशनों के उत्तर दे सकते हैं अपठित काव्यांश पर आधारित प्रशनों को हल करने से पहले काव्यांश को दो तीन बार पढ़ना चाहिए तदह उसका भावार्त और मुल भाव समझ में आ जाए इसके लिए काव्यांश के लिए सब्दार्थ एवंग भावार्त परचिंतन वनन करना चाहिए चात्रों को व्याकरन एवंग भाशा का अच्छा पकड़ होने से यह काम आसान हो जाता है यद भी गध्यांश की तुलना में काव्यांश की भाशा चात्रों को कठिन लगती है इसमें प्रतिकों का प्रयोग इसका अर्थ कठिन बना देता है फिर भी निरंतर अभ्याज से इन कठिनाईयों पर विजय पाई जा सकती है बचो आपको मैंने पहले ही बताया था कि अपठित गध्यांश जो होता है जिसमें छोटी मोटी कहानिया दी हुई होती है और उसके आधार पर प्रशन पूछे जाते हैं और आप उत्तर देते हैं वो ज्यादा इजी लगता है आपको परन्तु आपठित काव्यांश भी आपके परिक्षा कहीं अंस है कहानी की तुलना में कविता हमेशा थोड़ा सा कठिन लगता है परन्तु अगर आप इसको अच्छे से अभ्यास करते हैं बहुत सारी कविताओं को पढ़ते हैं और उसके अर्थ को ग्रहन करने के चेश्टा करते हैं तो आप आसानी से परिक्षा में आने वाले आपठित का काव्यान्ष को हल करते समय हमें कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए चलिए उन बातों के बारे में जान लेते हैं काव्यान्ष को दो-तीन बार ध्यान पूरवक पढ़ना और उसके अर्थ एवंक मूल भावाएं को समझना कठिन शब्दो या अंसों को रिखांकित कर प्रश्ण पढ़ना और संभावित उत्तर पर चिन्हित करना प्रश्णों के उत्तर दीते समय प्रतिकार्थों पर विशेश ध्यान देरा मतलब बच्चों आप कवीता को एक बार ना पढ़े कमसे कम दो तीन बार कवीता को ध्यान से पढ़े ताकि आप उसके अर्थ को समझ पाए कठीन शब्दों के अर्थ और अंश को रिखांकित कर लेना अंडरलाइन कर लीजिए जो भी आपको टफ वर्ट्स लगते हैं उसके बाद आप कुईसिंस को पढ़ लीजिए एक बार कुईसिंस को पढ़ने के बाद दुबारा कविता पढ़िए और जो भी जगा पे आपको लगता है कि यहां पे उत्तर है उसे अंडरलाइन करते हुए चलिए चौथा नंबर जो पॉइंट है बच्चो प्रतिकार्थों पर विशेश ध्यान देना यह हाईर क्लास में जो कविताय आती है जो कावियांश आते हैं उसमें प्रतिकों का प्रयोग होता है मतलब कुछ ऐस्री शब्द दिये हुए होते हैं जिसका अर्थ अलग होता है प्रश्णों के उत्तर काव्यांच से ही देना, काव्यांच से बाहर जाकर उत्तर देने का प्रयास ना करना काव्यांच की पंक्तियों को उत्तर की रूप में न उतारना यदि प्रश्ण में किसी भाव विशेश का उलेक्ट करने वाली पंक्तियां पूछी गई हैं तो इसका उत्तर काव्यांच से समुचित भाव व्यक्ट करने वाली पंक्तियां ही लिखना चाहिए मतलब बच्चो बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि जहां पे कुछा जाता है वहां कविता की जो लाइन से उसी को लिख देते हैं ये गलती आपको नहीं कर दी हैं जब भी कविता में से या काव्यांच में से प्रस्ट में पूछे जाए आपको अपने शब्दों में उत्तर देना है कविता को समझने के बाद उत्तर हमेशा आप अपनी भाशा में दे काव्यांच के जो पंक्तियां है उसको ना उतारे और एक बात ध्यान देने वाली है कि जब भी आप काव्यांश को पढ़के उत्तर दे रहे हैं तो बाहर से अपने शब्द नहीं जोड़ने है आपको कविता में जो चीज कही गई है उसी को अपने शब्दों में लिखना है श्रीर्षक काव्यांश की किसी पंक्ती विशेश पर आधारित न होकर पूरे काव्यांश के भाव पर आधारित होना चाहिए श्रीर्षक संशिप्त आकर्षक एवं अर्थवान होना चाहिए आती लगू उत्तरिय और लगू उत्तरिय प्रश्ण के उत्तर में शब्द सीमा का ध्यान अवश्य रखना चाहिए प्रश्णों के उत्तर लिखने के बाद एक बार दोहरा लेना चाहिए ताकि असाधानी से हुई गलतियों को सुधारा जा सके यहाँ पे कुछ महतपूर्ण बिंदू कहे गए हैं बच्चो सबसे पहला ये टॉपिक है कि जो भी आप टाइटल दे रहे हैं शीर्षक देते हैं कविता का जो गध्यान का शीर्षक आपसे पूछा जाता है वो कभी भी कविता के किसी एक लाइन को ले करके नहीं दिया जाएगा कविता आपको पूड़ा पढ़ना है कविता को समझना है उसके बाद ही आप उस टाइटल को दे सकते हैं जैसे कि आप कहानिया पढ़ते हैं बच्चो तो कहानी का नाम किसी भी एक पैरग्राफ या एक लाइन को ले करके नहीं होता कहानी या कविता का जो नाम होता है वो उसके अर्थ को या उसके मूल भाव को प्रकट करने वाला होना चाहिए अब एक और बात का ध्यान रखना जरूरी है बच्चो जब भी आप कहानी या कविता का लाइन दिया हुआ है और उसका आपको शीर्षक लिखने को कहा जाए तो आप लंबा चोड़ा शीर्षक ना दे आपका जो शीर्षक है वो छोटा होना चाहिए, संचिप्त होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए और अर्थवान होना चाहिए, मिनिंग्फुल होना चाहिए और आपका अंतिम महतपूर्ण बिंदू है बच्चों कि प्रश्टों को उत्तर लिखने के बाद एक बार दोहरा ले जो भी आप एंसर लिख रहे हैं उसको एक बार और पढ़ ले ताकि अगर कुछ भी आपने गलतिया किया है वाक्यों में असुद्धिया है तो आप उसको ठीक कर चके और आपके माक्स वहाँ पे डाकटे उमीद करती हूँ बच्चों आपने आपठित काव्यांच के बारे में आज अच्छे से जान लिया होगा और आने वाले सभी परिक्चाओं में आप आपठित काव्यांच में पूरा अंख पाएंगे याद रखियेगा बच्चों ये बहुत ही महत्पूर्ण टॉपिक है ये आपके प्रतेग असी अंख की परिक्चा में आता ही है जहां पर एक अपठित गध्यांच और एक पध्यांच या काव्यांच दियागवा होता है मिलते हैं हैं हम अपने अपने वीडियों के पेच्चाओं एक आपके अपके